हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास स्टार्ट करने से पिछला रिवाइज़ कर लें। पिछला ना जल्दी से रिवाइज़ कर लेते हो क्योंकि पिछले में ज़्यादा था नहीं कॉन्सेप्चुअल, वो आपको बस ध्यान रखना कि क्या क्या पढ़ना है और कितना कितना याद करना है। पिछली क्लास में कहाँ तक करा था हमने? हाँ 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 हम कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। internal control से पढ़ा था शायद हमने। हाँ, internal control, internal check, internal audit. Internal control क्या होता है? ओवरऑल पूरी कंपनी में कुछ पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, कुछ रूल्स बनाए जाते हैं जिससे सारा काम, सारा ऑपरेशन कंपनी का सुचारू रूप से चले, सही तरीके से चले, कोई गड़बड़ ना हो, कोई फ्रॉड ना हो। इंटरनल चेक क्या होता है? ऐसे ऐसे छोटे छोटे चेक लगाना, <coughs> छोटे छोटे ऐसे ऐसी चीज़ें लगाना, ऐसे चेक्स लगाना जिससे एक बंदे का काम दूसरा बंदा चेक कर ले और वो गलत होने से पहले ही करेक्ट हो जाए अपने आप। ठीक है, मेरा काम मेरे सीनियर चेक कर ले और चेक कर लेगा तो वो अगर कोई गलती होगी तो बता देगा, तो कस्टमर को देने से पहले गलतियाँ ऑर्गेनाइजेशन में ही ठीक हो जाएंगी। ऐसा नहीं है कि गलती हो गई फिर बुक्स ऑफ अकाउंट सब कुछ बन गया, फिर लास्ट में ऑडिटर आ रहा है एक साल बाद चेक करने और वो गलतियाँ निकाल रहा है। ठीक है, उसके बाद आता है internal audit. internal control के ये दोनों छोटे छोटे एक पार्ट हैं, बस ये ध्यान रखना। internal audit में हमने क्या समझा था कि with in the organisation, company के अंदर ही आप किसी से भी, मैनेजमेंट से, किसी डायरेक्टर से, <coughs> किसी और सीनियर मेंबर से एक ऑडिट करा सकते हो, किसी एक प्रोसेस का या पूरे पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, जिस भी पर्टिकुलर चीज़ का आपको ऑडिट कराना है वो आप करा सकते हो। आज मैं तो पता नहीं कौन सी बार बात बता रहा हूँ कि internal audit ज़रूरी नहीं है कि कोई सीए करे, ठीक है, अदर देन सीए भी कर सकता है। इसमें आपको चीज़ याद रखनी है, देखो पॉलिसी एंड प्रोसीजर, कुछ ऐसे पॉलिसीज एंड प्रोसीजर बनेंगे जो आपको इंटरनली रूल्स बनाने में मदद करेंगे। ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्या थे इसके? एफिशिएंसी बढ़ जाएगी इससे आपकी, ठीक है, मैनेजमेंट की जो पॉलिसी है वो इम्प्रूव हो जाएगी, जो मैनेजमेंट जो काम करेगा वो ढंग से काम करेगा उसके बाद। ऐसा नहीं है कि जब आपने पॉलिसी बना दी कि अगर काम में गलती हुई तो ऐसे ये पेनल्टी लगेगी, ठीक है, तो उससे क्या होगा, मैनेजमेंट की भी पॉलिसी है फिर उसका परफॉर्मेंस वो इंक्रीज होगी। सेफ गार्डिंग ऑफ असेट हो जाता है, accuracy, completeness, timely preparation of financial statement. ठीक है, इसके बाद हमने सारा एग्जाम्पल पढ़ा था, पूरा प्रोसेस पढ़ा था कि इन तीनों में <coughs> हैवी डिफरेंस होता क्या है। फिर लिमिटेशंस हैं, लिमिटेशंस भाई बेसिक लिमिटेशंस है जो हमने पहले भी कुछ टॉपिक्स में पढ़ी हैं। ठीक है, वही यहाँ भी है कि <coughs> internal control बिठाना कॉस्टली होता है, ठीक है, कई बार अथॉरिटी जो बड़े अपर लेवल पर अथॉरिटी है यानी मैनेजमेंट है, वो ऐसी पॉलिसी बना रहा है कि वो खुद तो फ्रॉड कर लेता है तब तो पकड़ा नहीं जाता। ठीक है, तो ऐसा भी हो सकता है कि अथॉरिटी ऐसा चीज़ें बनाए कि वही ना पकड़ा जाए। ठीक है, उसके बाद ये देखो वही चीज़ यहाँ दे रखी है, ये देखो मैनेजमेंट खुद ऐसा कर ले, आ, किसी चीज़ में फ्रॉड कर दे या मैनिपुलेट कर दे बुक्स को, ताकि वो पॉलिसी जो बनाई हुई है वो उसके ऊपर अफेक्ट ही ना करे। मैंने कंपनी में पॉलिसी बनाई है, ठीक है, <clears throat> मुझे पता है क्या करना है क्या नहीं करना, क्या रूल्स हैं, मैं ही उसको गड़बड़ कर दूँ किसको पता चलेगा। ठीक है, <clears throat> तो ये बेसिक बेसिक सारी लिमिटेशंस थी। फिर आए थे हम इंटरनल चेक पे। इंटरनल चेक पे देखो बेसिक कहाँ से स्टार्ट होता है, मेन जो समझने वाला पॉइंट है, ऑल्दो हमने सारा समझा था बट फिर भी देख लो। A system of internal check is an arrangement of staff duty. Staff की ड्यूटी को ऐसे अरेंज किया जाए जिसकी वजह से नो वन, कोई भी बंदा ऐसा ना हो कि जो सारा काम throughout the, through and to every aspect of the transaction, यानी किसी एक पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन का स्टार्टिंग टू एंड सारा काम ना करे वो, एक प्रोसेस में ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हों ताकि एक का काम दूसरा वाला चेक कर पाए नेक्स्ट वाला। ठीक है, इस लाइन का यही मतलब है। <coughs> ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव क्या है, वही बेसिक ऑब्जेक्टिव है, एरर और फ्रॉड हमें टाइम में पता चल जाए, ठीक है, सबको एक सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सही से मिल जाए, कोई गुड्स का हेरे फेरी ना हो, <coughs> यही सारे बेसिक ऑब्जेक्टिव्स है। एडवांटेजेस ये सब बेसिक हैं, जो आप देख लेना, कोई डाउट हो तो बता देना। इंटरनल चेक के भी डिसएडवांटेजेस लगभग लगभग वही हैं, एक्सपेंसिव हो, एक्सपेंसिव होता है, आ, आ, क्या लिखा है, कंप्लेसेंसी अमंग्स ऑफिशियल्स। ठीक है, इसमें हमने क्या देखा था कि एक की थिंकिंग, यानी मान लो दो लोग हैं, ठीक है, इंटरनल चेक कर रहे हैं, मान लो वो दोनों दोनों लोग ही मिले हुए हैं, पूरा प्रोसेस मिला हुआ है, तो वहाँ गड़बड़ हो सकता है। ठीक है, दूसरा ये इसका पॉइंट का ये मतलब है, सेंटेंस से समझ में नहीं आएगा <coughs> कि वो नोटिस में ही ना आए वो प्रोसेस के, वो ऐसे एक बंदा दूसरे बंदे की खामियां निकाल दे, वो निकाल ही ना पाए उसकी खामियां। जस्ट अ सेकेंड, एक सेकेंड वो करना।
ठीक है, तो इसका एक मतलब ये हो गया, एक मतलब और है इसका, इस सेंटेंस का, इसमें बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं। हम देखो ऊपर ऊपर की चीज़ें ज़्यादा पढ़ रहे हैं, आपके कोर्स में बहुत ज़्यादा डेप्थ नहीं है, नहीं तो इसी पॉइंट में आप चार पांच पैरा लिख देते हैं। एक पॉइंट ये भी होता है इसका मतलब, चलो यही वाला याद कर लेना जो लिटरली लिखा हुआ है, क्या है ये, manager is manager in charge, जो भी चार्ज, मैनेजर इन चार्ज है of the control function may become lax of thinking nothing can go wrong. जो कि इन चार्ज है, जो कि किसी प्रोसेस का मेन बंदा है, जो कि सारी चीज़ देख रहा है, उसके, उसको ऐसा लगने लग जाता है थोड़े टाइम के बाद, जब काम सब कुछ स्मूथ चलने लग जाता है ना, उसको ऐसा लगता है कि गलतियाँ तो अब होंगी नहीं, ठीक है, तो फिर ज़्यादा चेक करने की ज़रूरत ही नहीं एक दूसरे का काम, ठीक है। उसके बाद इन दोनों के डिफरेंसेस पढ़े थे हमने, वो भी बेसिक हैं। internal audit हम कई बार पढ़ चुके हैं, अगेन उसके डिफरेंसेस आ गए। फिर हमने vouching एंड वेरिफिकेशन पढ़ा था। <coughs> vouching वेरिफिकेशन में हमने ध्यान दिया था। <coughs> vouching में सिर्फ इतना होता है कि आप जो डॉक्यूमेंट है, कोई बिल है, उसके कंटेंट चेक करते हो ट्रांजैक्शन से। पहले तो उसका कंटेंट चेक करते हो, date, weight, sign, wine, GST number, GST amount सब कुछ ठीक है, कैलकुलेशन वगैरह ठीक है, प्लस वही सेम टू सेम एंट्री की गई है या नहीं की गई, ठीक है। इतना काम होता है सिर्फ vouching में। वेरिफिकेशन में क्या होता है कि आप बिल को, ट्रांजैक्शन को साथ में वेरीफाई करते हो बैलेंस शीट के आइटम से, ठीक है, वो चाहे लाइबिलिटी हो चाहे एसेट हो, जिसका हमने एग्जांपल लिया था मशीन का और डेटर का। इसमें भी कुछ समझने वाली ज़्यादा बात है नहीं, बस आपको याद करना है इसको, चीज़ों को जो मैंने छोटी छोटी मार्किंग कराई है। देखो आज आ जाते हैं अपने नए टॉपिक पे, क्वालिफिकेशन ऑफ ऑडिटर। ये पूरा टॉपिक चलेगा <coughs> अपना, ये टॉपिक आएगा company audit में। इस पूरे चैप्टर का नाम है company audit. मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। इस पूरे चैप्टर का नाम रहेगा हमारा company audit. अब इसमें दिक्कत दोस्तों ये है कि ये आपकी बुक में दे ही नहीं रखा है, ना आप जो मैंने बुक आपको रेफ़र करवाई है ये उसमें भी नहीं दे रखा है, टीचरों की बुक में भी नहीं है ये, आ, क्या बोलते हैं du की बुक में भी नहीं है प्रॉपरली। तो सर आप क्यों करवा रहे हो? क्योंकि दोस्तों इसका क्वेश्चन आया हुआ है, तीन चार साल में एक बार आ जाता है क्वेश्चन, और अभी ज़्यादा आने के और भी चांसेस है क्योंकि अब du वाले कोर्स को और पेपर को थोड़ा बेटर करने की सोच रहे हैं, तो इसमें से काफ़ी हद तक आ सकता है। ओके सर, तो सर ये बताओ इसमें से हमें कितना पढ़ना है? दोस्त इसमें प्रॉब्लम ये है कि ना लिखा हुआ है इतना सारा, ये सीए के बच्चों की आप बुक देखो उसमें से भी थोड़ा बहुत कंटेंट उठाया गया है, थोड़ा बहुत टेन ईयर से भी उठाया गया है, थोड़ा बहुत सीए की बुक से भी उठाया गया है। अब इसमें इतना कंटेंट है, ये एक्चुअली ना ये है आपका कंपनीज एक्ट के सेक्शन 139 टू सेक्शन 148 तक, ठीक है। ये 11 सेक्शन है और एक सेक्शन में 4 4 5 5 10 10 11 11 सब सेक्शन भी है। तो सर आप इतना क्यों करवा रहे हो? तो मैं आपको ना इतना इतना कंटेंट है, ठीक है, जिसमें से इतना ज़रूरी है, सिर्फ इतना ज़रूरी है जो पेपर में आता है, तो मैं आपको इतना करा रहा हूँ, ठीक है। मैं रिपीट कर देता हूँ, इतना सारा का है इस चैप्टर में, ठीक है। <coughs> आपके एग्जाम के लिए ये कभी आता है तो इतना सा आता है, लेकिन मैं आपको इतना कराऊंगा, समझ गए? इतना करा दूंगा ताकि अगर इधर उधर से भी थोड़ा बहुत आए तो आपके पेपर में आप उसे आराम से अटेम्प्ट कर पाए। ये सारी चीज़ें टेक्निकल है, सेक्शन में क्या लिखा हुआ है वैसा ही करना होता है, ऐसी चीज़ें हैं, बट हम आपके कोर्स में जर्नलाइज तरीके से दे रखा है, एक एक पॉइंट एक एक लिमिट ऐसा नहीं दे रखा। समझेंगे आप, टेंशन ना लो अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा है तो। हम क्या करेंगे, हम जैसे आपके पेपर में आता है उसी अकॉर्डिंग ही पढ़ेंगे। अब कुछ बच्चों का डाउट होगा कि सर टेन ईयर में तो ज़्यादा दे रखा है, तो मैंने कहा ना कि बहुत ज़्यादा है, उतना करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना आपके कोर्स में कभी आता है। हम इतना करेंगे, आपके पेपर में जितना आता है उससे ज़्यादा करेंगे, और जो पूरा है उससे उतना करने की ज़रूरत नहीं है, उससे कम करेंगे, ठीक है। <coughs> मतलब आपको रेलिवेंट रेलिवेंट चीज़ें सारी कराई जाएंगी। इसमें काफ़ी हद तक हमने एक्सट्रैक्ट की हैं चीज़ें जो कि बिल्कुल रेलिवेंट नहीं है आपके लिए, ठीक है, ध्यान रखना, क्योंकि क्योंकि कल को बच्चे आ सकते हैं कि सर आपने ये नहीं कराया है, वो नहीं कराया है। <coughs> तो दो, दोस्त आपको मोर देन इनफ जो भी आपके कोर्स में आ सकता है वो कराया जा रहा है। आप कहीं दूसरी बुक रेफर कर लो, कर लो, किसी और टीचर की बुक पकड़ लो, उसमें बहुत ज़्यादा दे रखा है, सारा कुछ ही दे रखा है, पूरा सेक्शन दे रखा है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। इतना भी करने की ज़रूरत नहीं है। और आप हो सकता है du की बुक में देखो, कहोगे सर इसमें तो है ही नहीं कुछ, आप क्यों करा रहे हो? क्योंकि दोस्त पेपर में आता है, मैं नहीं कराऊंगा तो आप कल को मुझे ही बोलोगे कि यार सर ने तो वो चैप्टर कराया नहीं था, बताओ क्वेश्चन में आ गया, ठीक है। तो ये माइंडसेट रखना कि आपको सारा रेलिवेंट कराया जाएगा जो भी इसमें होगा। चलिए अब देखो दोस्त, ऑडिटर बनता है, सबसे पहले क्लास में हम पढ़ा था ना, सेकंड थर्ड क्लास में शायद हमने पढ़ा था।
<coughs> एंगेजमेंट लेटर, यानी ऑडिटर ने कह दिया कि मैं आपका ऑडिट करूँगा, उस कंपनी ने कह दिया कि हाँ आप मेरा ऑडिट करना, ठीक है, दोनों की बात होगी, एंगेजमेंट लेटर बन गया। एंगेजमेंट लेटर एक तरह से कॉन्टैक्ट हो गया दोनों के बीच में कि हाँ भाई हम दोनों, मतलब आप मेरा ऑडिट करना और मैं आपका ऑडिट <coughs> आपसे ऑडिट करवाऊंगा। अब ये बताओ कि जो बंदा है सीए है, वो ऑडिट करने के लिए क्वालिफिकेशन उसकी क्या होनी चाहिए, ठीक है, वो टॉपिक है हमारा फर्स्ट वाला, क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए? वो प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट होना चाहिए। चार्टर्ड अकाउंटेंट तो आप बन गए, मान लो मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गया, ठीक है, लेकिन मैं प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं हूँ, मैंने सीओपी नहीं ली। सर सीओपी क्या होता है? सीओपी होता है दोस्त <coughs> सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस। बनने के बाद या तो आप जॉब कर सकते हो सीए, या फिर वो अपनी प्रैक्टिस कर सकता है, यानी खुद का ऑफिस खोल के काम कर सकता है, ठीक है दोस्त। तो सीओपी होगी तभी वो ऑडिट कर सकता है। जैसे मैं अपने इंस्टीट्यूट पे अप्लाई कर सकता हूँ कि सर मुझे सीओपी चाहिए, <laughs> वो सीओपी दे देंगे, वो सीओपी मिलने के बाद मैं ऑडिट कर सकता हूँ, ठीक है। <coughs> या तो पार्टनरशिप फर्म बना लो, बहुत सारे सीए जिनके पास सीओपी हैं वो सब मिलके एक फर्म बना लो, वो सारे सीए होने चाहिए और पार्टनर होने चाहिए कंपनी के, ठीक है। तो ये बेसिक क्वालिफिकेशन जरूरी है एक सीए को ऑडिट करने के लिए। प्रैक्टिसिंग सीए होना चाहिए, यानी सीओपी होनी चाहिए उसके पास। साथ में अगर कोई फर्म है, बहुत सारे लोग मिलके अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म बना लेते हैं, तो वो फर्म के पास भी सारे सीए के पास सीओपी वगैरह होना चाहिए। सारे सीए तो होने ही चाहिए, ये तो बेसिक बात है। अब डिस्क्वालिफिकेशन क्या होगी सर, ये बड़ी चीज़ है, ठीक है, क्वालिफिकेशन के लिए चाहिए। मान लो मैं उस कंपनी का ऑडिट नहीं कर सकता, ऐसा कौन सा पॉइंट होगा, डिस्क्वालिफिकेशन क्या होगी, कब कब सीए ऑडिट नहीं कर सकता किसी एक कंपनी का, ठीक है, वो देखते हैं। ये ये टेक्निकल पॉइंट है, इतने टेक्निकल पॉइंट आपको मुश्किल ही आएंगे, ये आएंगे नहीं ज़्यादातर, बट फिर भी आप समझ लीजिए, मुश्किल है इसका आना, ये आता है, ये आपके पेपर में आता है, ठीक है, इसे स्टार मार्क कर लो। ये आता तो नहीं है वैसे जनरली, क्योंकि बहुत टेक्निकल पॉइंट है, सीए वाला लोग ज़्यादा समझते हैं, उनके कोर्स में आता है, बट फिर भी मैं ये चीज़ करा रहा हूँ क्योंकि इसी का ही पार्ट है कहीं ना कहीं, ठीक है। ये दोनों सेक्शन 141 के अंदर आते हैं, सेक्शन लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है, सेक्शन दे भी रखा है कहीं कहीं पर, बट आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। <coughs> चलो डिस्क्वालिफिकेशन पढ़ते हैं, जल्दी से पढ़ेंगे क्योंकि ये इतना आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। आप बॉडी कॉर्पोरेट नहीं हो सकते, यानी कंपनी नहीं हो सकते, यानी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के आगे प्राइवेट लिमिटेड या फिर सिर्फ लिमिटेड ये दिखे तो ये लोग ऑडिट नहीं कर सकते, ठीक है। बहुत सारे सीए मिलके कंपनी बना ले, जैसे मान लो मेरा नाम है Ajay, Ajay Kumar and chartered accountant private limited, अगर मैंने ऐसा बना लिया तो मैं ऑडिटर नहीं बन सकता। सिंपल सी बात है, कोई कंपनी अगर है लिमिटेड प्राइवेट लिमिटेड तो वो सीए का काम नहीं कर सकती, वो ऑडिटर नहीं बन सकती। सेकंड, कोई ऑफिसर या फिर एम्प्लॉय ऑफ द company, company का ही बंदा है, कंपनी का ही एम्प्लॉय है, या फिर कोई ऑफिसर है, सीएफओ है, सीईओ है, <coughs> कोई डायरेक्टर है, वो, <coughs> वो भी नहीं बन सकता ऑडिटर, ठीक है। कंपनी का बंदा ऑडिट करेगा, चाहे वो सीए भी है तब भी नहीं बन सकता, ठीक है। अगला, कोई बंदा, उसका रिलेटिव, उसका पार्टनर इनडेबिटेड यानी कर्जे में है कंपनी से, उस, उसकी सब्सिडरी से, उसकी होल्डिंग से, उसकी एसोसिएट से, उसके सब्सिडरी की होल्डिंग से, ठीक है, कंपनी इन एक्सेस ऑफ 25 लाख, 25 लाख इनडेबिटेड कहाँ से आ गया यार? ये पॉइंट आपका नहीं है, इसे आप काट देना दोस्त, ये क्या बताएँ, बुक्स में गलत दे रखा है, ठीक है, आप ये पॉइंट काट देना, आप ये पढ़िए। अगला, ए पर्सन, उसका रिलेटिव, उसका पार्टनर अगर गारंटी देता है किसको, किसी थर्ड पर्सन को, ठीक है, थर्ड पर्सन को, <laughs> third person to the company, या फिर उसके सब्सिडरी को, उसकी होल्डिंग को, एसोसिएट को, कंपनी को, सब्सिडरी को, या फिर उसकी होल्डिंग, उसके सब्सिडरी की कोई दूसरी होल्डिंग है उसको देता है 1 लाख से ऊपर, तो वो भी ऑडिटर नहीं बन सकता। सर क्या बोल गए, समझ ही नहीं आया। देखो, मेरा नाम है अजय, ठीक है, मान लो अजय एंड चार्टर्ड अकाउंटेंट मेरी फर्म का नाम है, मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, ठीक है, और हम मुझे ऑडिट करना है एक्स वाई जी लिमिटेड का, ठीक है। अब एक्स वाई जी लिमिटेड ने ना, मान लो किसी को, मान लो आ, क्या मान के चलूँ यार, मान लो प्रिया है कोई, ठीक है, प्रिया को इसने डेट दे रखा है, कंपनी ने क्या दे रखा है, डेट, यानी कर्जा दे रखा है, मान लो डेढ़ लाख का, डेढ़ लाख का कर्जा दे रखा है। और मैंने इस कंपनी को ये कहा कि अगर ये लोन का लोन नहीं पे करेगी तो मैं दूँगा तुम्हें, समझ रहे हो कि अगर ये प्रिया लोन नहीं चुकाती कंपनी से, प्रिया ने कंपनी से लोन रखा है, प्रिया लोन नहीं चुकाती तो मैं दूंगा इसके बदले एक लाख रुपए, तो मैं ऐसा क्या बन गया, गारंटर, ठीक है, गारंटर। तो ऐसा अगर है तो भी मैं इस कंपनी का ऑडिटर नहीं बन सकता, समझ गए। अगला क्या है, a firm, a person firm whose whether directly indirectly है बिजनेस रिलेशनशिप इन एक्सेस ऑफ पच्चीस लाख, या पच्चीस लाख नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा, ठीक है। बिजनेस रिलेशनशिप, इन्होंने सारा ही डाल दिया मुझे लगता है। गारंटी वाला पॉइंट डबल बार, ये देखो ये पॉइंट डबल बार आ गया यहाँ पे, डबल टाइम। और क्या है, एक पॉइंट मिस कर दिया, एक मिनट रुकिए मैं देख लेता हूँ, ये शायद गलत पॉइंट्स डाल दिए हैं du की बुक के हिसाब से, <coughs> जो कि सही पूरी तरह सही नहीं थे। इंडेबिटेड यहाँ पे पच्चीस लाख नहीं है, अच्छा चलो मैं यहाँ समझा देता हूँ यार दोस्त, इसको ना एक काम करो, इस पच्चीस लाख, ये पच्चीस लाख नहीं होता, ये होता है पाँच लाख। चलो मैं यहाँ समझाता हूँ, ये हमने समझ लिया गारंट, गारंटर वाला पॉइंट, ठीक है। अगर मैंने गारंटी दी है जो एक लाख से ऊपर की गारंटी दे दी किसी को कि मैं कंपनी आपको मैं पे करूँगा अगर इसने नहीं दिया तो, तो इस केस में भी मैं ऑडिटर नहीं बन सकता। मान लो गारंटी को छोड़ के, गारंटी नहीं है, मैं सीधा ही खुद इस कंपनी से पाँच लाख का मैंने कर्जा ले रखा है, ठीक है, पाँच लाख का मैंने खुद कर्जा ले रखा है पाँच लाख का, तब भी मैं इसका ऑडिटर नहीं बन सकता, ठीक है। चाहे मैं लूँ, चाहे मैंने एक फर्म बनाई हो, मेरे चार पांच सी एज हैं मेरी फर्म में, उनमें से किसी ने भी अगर <coughs> लोन लिया हुआ है कंपनी से तो इस कंपनी का ऑडिट मैं नहीं कर सकता, बस ये कहने का मतलब है, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट हो गए, ये वाला पॉइंट काट देना, ये रेपिटेटिव है, ये वाला पॉइंट पढ़ो। <coughs> पर्सन और फर्म और अच्छा इसमें एक और चीज़ जानना, मैं इसका ऑडिट भी नहीं कर सकता, इसकी कोई होल्डिंग कंपनी है अगर, इसका ऑडिट भी नहीं कर सकता, इसकी कोई सब्सिडरी कंपनी है, मैं इसका ऑडिट भी नहीं कर सकता अगर मैंने कर्जा पाँच लाख से ऊपर का ले रखा है, ठीक है, तो मैं इसका ऑडिट भी नहीं कर सकता, इसकी होल्डिंग का भी नहीं कर सकता, इसकी सब्सिडरी का भी नहीं कर सकता, और क्या नहीं कर सकता, और मेरे पास कोई सब्सिडरी है, किसी में मेरे शेयर है, उसकी कोई मेन होल्डिंग है, ठीक है, हो सकता है ना, इसकी ज़रूरी नहीं है कि मेरी सब्सिडरी, इसमें मान लो मेरे 61% शेयर है, ठीक है, कोई और सब्सिडरी है, मेरी एक और सब्सिडरी है, इसके अंदर इसकी होल्डिंग कोई और है, कोई और भी है, ठीक है, इस सब्सिडरी में किसी और के भी शेयर है, मान लो 40% शेयर इसके पास है, तो मैं इसका ऑडिट भी नहीं कर सकता ना, मैं इसका भी नहीं कर सकता, मैं इसका भी नहीं कर सकता, मैं इसका भी ऑडिट नहीं कर सकता, मैं इसका भी ऑडिट नहीं कर सकता। और एसोसिएट होती है कंपनी, एसोसिएट, आपको एसोसिएट अब समझ-, समझने की कोई ज़रूरत नहीं है, एसोसिएट कंपनी बोलते हैं एक, ठीक है। कुछ शेयर्स ऐसे होते हैं एक लिमिट तक शेयर होने चाहिए तब वो एसोसिएट कहलाती है, बस इतना समझ लीजिए। आप इन सब का ऑडिट नहीं कर सकते हो, या तो आपने इन, इनमें से किसी को गारंटी दी हो 1 लाख से ऊपर, या फिर <laughs> खुद कर्जा लिया हो 5 लाख से ऊपर, सिंपली ये पॉइंट है अपना, ठीक है। अब ल-, अगला क्या है, अब मान लो मैंने इस क-, इस, इससे कोई वो लिया हो, कर्ज, अ, कर्जा ना लिया, लेकिन मेरा बिजनेस रिलेशनशिप है। सर बिजनेस रिलेशनशिप क्या बोल रहे हो आप सर? मान लो मैंने ये कंपनी बनाती है, हम अभी तक ना शूज़, शूज़ का बोलते हैं ना, शूज़, शूज़ की कंपनी का हम सोच रहे हैं हम शूज़ बनाती है। मान लो मैंने सर शूज़ ऑर्डर दिए हैं, ठीक है, अब मैं इस कंपनी से खरीदता बेचता हूँ अपना सामान, ठीक है, अगर मेरी कोई ट्रांजैक्शन भी है तब भी मैं ऑडिट नहीं कर सकता इसका। सोच रहे हो कितनी रेस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं एक ऑडिटर के लिए <coughs> कंपनी एक्ट में, तभी तो वो इंडिपेंडेंट होगा, समझे, <coughs> तभी तो वो बिना किसी के दबाव में आकर काम करेगा। अगर ये सारी चीज़ें में से कुछ भी हुआ तो वो तो कंपनी के फेवर में काम करेगा, कंपनी गलतियां छुपाएगा ना, बताएगा थोड़ी। अगला, a person or firm whether directly indirectly has business relationship with the company or its subsidiary company, ये बिजनेस रिलेशनशिप ही आ गया, आप इसको काट दो, ये वाला चलने दो, तो यहाँ पे ये दोनों पॉइंट चलेंगे और ये दोनों पॉइंट काट देंगे आप, ठीक है। अगला, person whose relative director employed with the company director, ठीक है।
ये वही वाला पॉइंट आ गया, लेकिन देखो सेकंड वाला पॉइंट था ना, कहाँ गया, अ, ये रहा। कंपनी में चाहे उसका कोई ऑफिसर हो चाहे एम्प्लॉई हो, अगर कंपनी में कोई ऑफिसर हो एम्प्लॉय हो वो भी ऑडिटर नहीं बन सकता। प्लस कंपनी में चाहे डायरेक्टर हो, कंपनी का डायरेक्टर हो, वो चाहे एम्प्लॉय भी हो तब भी वो नहीं बन सकता है। डायरेक्टर हो मैनेजर हो वो लोग भी नहीं बन सकते ऑडिटर। ठीक है, अगला पॉइंट पढ़ो, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो बंदा फुल टाइम कहीं पे जॉब कर रहा हो, जैसे मान लो मैं जॉब करता हूँ, <coughs> ठीक है, मैं फुल टाइम जॉब करता हूँ, पार्ट टाइम नहीं फुल टाइम। अगर मैं फुल टाइम कहीं पे जॉब कर रहा हूँ तो मैं साथ के साथ ऑडिटर नहीं बन सकता कहीं पे। ठीक है, जरूरी नहीं है उसी कंपनी में, इस पॉइंट में मैं किसी भी और कंपनी में कहीं भी मैं अगर जॉब कर रहा हूँ तो मैं <coughs> ऑडिटर नहीं बन सकता। अगर मुझे ऑडिट करना है तो मुझे सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस यानी सीओपी रखनी होगी, अपना ऑफिस खोलना होगा और खुद का काम करना होगा। <coughs> ठीक है, इसका लॉजिक ये है, मतलब <coughs> जो लो-, जिन्होंने लॉ बनाया है इसका लॉजिक ये है कि अगर बंदा जॉब करता है सारा टाइम तो वहीं देता है, ये क्लाइंट का काम कैसे करेगा। ठीक है, चलो last point. A person who has been convicted by court of an offense involving fraud for a pe-, and a period of 10 year has not elapsed. Sir क्या मतलब हुआ इसका, क्या बोल दिया इसने? कोई बंदा है, ठीक है, ये मान लो सीए था, सीओपी वगैरह सब थी इसके पास, प्लस सीओपी लिख देता हूँ मैं, ठीक है, लेकिन इसने क्या करा, ये चला गया जेल में, ठीक है, कोई कांड कर दी, कुछ भी कर दिया होगा इसने, कांड कर दिया होगा, जेल में चला गया। अब मान लो छूट गया जेल से, 6 महीने में छूट गया, साल भर में छूट गया, जब भी छूट गया, जिस दिन वो छूटा है, डेट ऑफ एग्जिट ऐसे करके लिख लेते हैं, आपको समझ में आएगा, उससे 10 साल तक वो ऑडिट नहीं कर सकता, 10 साल के बाद ही वो ऑडिट कर सकता है। ठीक है, इसकी भी लिमिट है, वो 6 महीने से ऊपर वाले तक की सज़ा मिली हो, ऐसा कुछ है, वो बहुत डीप हो जाएगा अगर मैं वो समझाने लगा। आप इतना मान लीजिए, अगर कोई ऑडिटर, कोई सीए, कोई, अ, सीओपी वाला बंदा जेल चला गया एक बार, तो वो जेल से छूटने के बाद अगले 10 साल तक ऑडिटर नहीं बन सकता। सिंपल सा पॉइंट है। तो दोस्तों ये हमने कर लिया <coughs> डिस्क्वालिफिकेशन।